Hey everyone, this is Simran. Welcome back to our own YouTube channel IGNOU epathshala. I hope you people are doing well. So आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम डिस्कस करेंगे important questions IBO 04 के, that is आपका export import procedures and documentation के for your term and examination of June 2021। इससे पहले ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं IBO 2, IBO 3 and IBO 6 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो अगर आप में से किसी ने उन वीडियोस को नहीं देखा है, उन वीडियोस जरूर देख लीजिएगा। उसका लिंक मैं आपको यहाँ पर आई बटन में शेयर कर दूंगी। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियोस को अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास जरूर जाए। आप में से बहुत से स्टूडेंट मुझसे पूछ रहे थे कि मैम हमको पीडीएफ्स कहाँ से मिल सकती है। तो देखिए, पीडीएफ्स के लिए आपको Telegram चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा, that is IGNOU स्क्वाड। इसको ज्वाइन कर लेंगे तो जितने भी सेशंस मैंने अभी तक यूट्यूब पर लिए हैं, चाहे वो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड हो, चाहे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के सेशंस हो, सबकी पीडीएफ आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगी, वो भी बिल्कुल फ्री। तो जिन्होंने अभी तक नहीं ज्वाइन किया है, do join it. तो without wasting any further time let's get started. और सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं डेट शीट। जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि डेट शीट ऑलरेडी रिलीज कर दी गई है। तो सबसे पहला पेपर है आपका टेंथ ऑफ अगस्त को IBO 4 का, then सेवनटीन को है IBO 6 का, ट्वेंटी फोर्थ को है आपका IBO 1, ट्वेंटी सिक्स को है IBO 5, then third of September को IBO 2 है एंड एट्थ ऑफ सितंबर को आपका IBO 3 का पेपर है। ठीक है, और मैंने अभी आपको बता दिया कि IBO 2, IBO 3 and IBO 6 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑलरेडी मैंने प्रोवाइड कर दिए हैं। आज हम IBO 4 के डिस्कस कर लेंगे, रेस्ट आपका IBO 1 and IBO 5 बचेगा जो मैं जल्दी ही आपको प्रोवाइड कर दूंगी। ठीक है, यहाँ पर आ जाता है सबसे बड़ा कंफ्यूजन स्टूडेंट्स के बीच में जो इस टाइम पर हुआ है कि मैम आप बोल रहे हो कि दिसंबर में हम फर्स्ट ईयर के एग्जामिनेशन होने हैं, तो आप IBO के क्वेश्चंस को क्यों डिस्कस कर रहे हो। मेरे पास बहुत ज़्यादा मैसेजेस आए और यूट्यूब पर भी मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने यही कमेंट किया है। तो सबसे पहले तो मैं यही क्लैरिफाई कर देती हूँ, हालांकि मैंने Telegram पर ऑलरेडी इस चीज़ को क्लैरिफाई कर दिया है, बट बहुत से स्टूडेंट्स ने अभी तक Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो उनके बीच में अभी भी ये कंफ्यूजन होगा। तो सबसे पहले इस कंफ्यूजन को दूर कर लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ठीक है, जो मैं आपको बताने जा रही हूँ उसको बहुत ही ध्यान से समझिएगा, तब आपको क्लियर हो जाएगा कि किसके पेपर्स होने हैं एग्जैक्टली जो मैं यहाँ पर IBOs डिस्कस कर रही हूँ। ठीक है, आपका जो कोर्स है वो है MCom, ठीक है, that is masters of commerce. ठीक, बट यही सिर्फ एक कोर्स नहीं है IGNOU में फॉर कॉमर्स स्टूडेंट्स। ठीक है, यहाँ पर एक आपका डिप्लोमा कोर्स भी चलता है, that is PGDIBO, post graduate diploma in international business organisation. ठीक है, तो इनको भी क्या पढ़ने होते हैं, IBOs पढ़ने होते हैं। आपका MCom क्या है, degree course, that is first year plus second year, है ना, इसमें तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। अब जो स्टूडेंट्स MCom में एनरोल्ड हैं, जो फर्स्ट ईयर है, उनके भी क्या सब्जेक्ट होते हैं, IBO होते हैं, और आप जब अपना फर्स्ट ईयर कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर डिप्लोमा मिल जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर जो डिप्लोमा है और ये डिप्लोमा है, इसमें क्या फर्क है ये मैं आपको बता देती हूँ। ये डिप्लोमा कोर्स है प्रॉपर, सिर्फ वन ईयर कोर्स है, ठीक है। यहाँ पर इनका फर्स्ट ईयर जो भी है कंप्लीट हो जाता है, इसके बाद इनका कोई भी कोर्स नहीं होता है, ठीक, क्योंकि डिप्लोमा आपको पता है कि एक साल का ही होता है। बट MCom क्या है आपका डिग्री कोर्स है, मतलब टू ईयर कोर्स है। फर्स्ट ईयर कंप्लीट करने के बाद आपको यहाँ डिप्लोमा मिल जाता है, जब सेकेंड ईयर कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको ये डिग्री मिल जाती है, ठीक है। इसके अलावा भी और कोर्सेज हैं, जैसे आपके जो सीए या सीएस के एस्पिरेंट्स हैं उनको यहाँ पर कुछ कोर्सेज में या फिर कह सकते हैं कुछ सब्जेक्ट्स के लिए एग्जेम्पशन दिया जाता है, उनके कोर्स अलग से डिजाइन किए जाते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था, एक कोर्स है आपका MCom बीपीसीजी, ठीक है, एक कोर्स है आपका MCom एफटी और एक कोर्स है आपका MCom एमएएफएस, ठीक है। ये, ये कोर्स, ये और ये कोर्स, ये चारों आपके कैसे कोर्स हैं, एक साल के ही हैं, ठीक है। यहाँ पर कोई फर्स्ट ईयर कोई सेकेंड ईयर नहीं है, तो इनके पेपर्स होने ही होने और इन सभी के पेपर्स में आईबीओ इंक्लूडेड है, इसीलिए मैं यहाँ पर आईबीओ डिस्कस कर रही हूँ। जो स्टूडेंट्स MCom में एनरोल्ड हैं, ठीक है, जो डिग्री कोर्स में एनरोल्ड हैं, उनका पेपर नहीं होना है फर्स्ट ईयर का, उनके पेपर दिसंबर में होने हैं। बट जो पीजीडीआईबीओ में एनरोल्ड हैं, जो MCom BPCG FT and MAFS में एनरोल्ड हैं, इनके पेपर्स होने हैं, ठीक है। I hope अब कोई कंफ्यूजन नहीं होगा आप लोग के बीच में। तो I hope अब कोई कंफ्यूजन, कोई भी डाउट नहीं होगा आप लोग के बीच में, किसको पेपर देना है किसको नहीं देना है, फर्स्ट ईयर पेपर होना है नहीं होना है, ये मैंने ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। बस अब अपने एग्जामिनेशन में फोकस करिए, ज्यादा टाइम आपके पास नहीं है, ठीक है। चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। यहाँ पर ibo 4 के क्वेश्चंस को डिस्कस करने से पहले इसके पेपर के पैटर्न को थोड़ा समझने की जरूरत है, ठीक है। जैसे आपने जनरली अपने पेपर्स देखे हैं कि शॉर्ट नोट्स पूछे जाते हैं, लॉन्ग क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और डिफरेंसेस आते हैं। यहाँ पर आपको कमेंट ऑन द फॉलोइंग ऐसे भी क्वेश्चंस दिख सकते हैं, ठीक है। जैसे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस होते हैं और आपको उसमें कमेंट करना होता है, अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू देना होता है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस भी यहाँ पर आ जाते हैं, कई बार पूछा भी जाता है, कई बार नहीं पूछा जाता है, बट मैंने आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया है कि इन केस पूछा जाए तो आप क्वेश्चन से फेमिलियर रहें, आप एग्जामिनेशन में क्वेश्चन का आंसर दे पाएं, ठीक है। तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं हम लोग शॉर्ट नोट्स के क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है आपका मरीन इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट, ये आपका यूनिट नंबर 12 से है क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा फॉरवर्ड एक्सचेंज कवर, ये आपका यूनिट 18 से है। नेक्स्ट है हमारा शिपिंग बिल, ये आपका यूनिट नंबर 3 से पूछा गया है क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, ये पूछा गया है आपका यूनिट नंबर 4 से।
नेक्स्ट है हमारा role of clearing and forwarding agent, ये पूछा गया यूनिट 11 से और ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ है, role of clearing and forwarding agent, ठीक है। शिपिंग बिल भी आपका टॉपिक एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा एक्सपोर्ट लाइसेंसिंग, ये पूछा गया है आपका यूनिट नंबर 1 से। नेक्स्ट है export import bank of India, ये पूछा है यूनिट 8 से। अब यहाँ पर export import bank of India से पूछ लिया है, कई बार आपसे रोल भी पूछ सकता है, तो इन ऑल आपको export import bank of India के बारे में सब कुछ पता होना चाहिए, एस्टैब्लिशमेंट, इसका रोल, इसका ऑब्जेक्टिव, क्योंकि एग्जाम में यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा self certification scheme for quality, ये आपका पूछा गया है यूनिट नंबर 11 से। नेक्स्ट है हमारा self certification scheme for export inspection, ये भी आपका यूनिट 11 से ही क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सेलर्स एंड बायर्स क्रेडिट, ये पूछा गया है आपका यूनिट नंबर 8 से, ठीक है, दैट इज आपका एक्सपोर्ट फाइनेंस से, ठीक। नेक्स्ट है हमारा डीम्ड एक्सपोर्ट, ये पूछा है यूनिट 1 से और ये टॉपिक भी आपका एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है और बहुत ही इजी है, मैंने बहुत डिटेल में डिस्कस भी किया है कि डीम्ड एक्सपोर्ट्स क्या होते हैं, वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, आपको एक बार में कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा पोर्ट प्रोसीजर, ये पूछा गया है आपका यूनिट नंबर 13 से। नेक्स्ट है liner and tramp shipping services, ये पूछा गया है यूनिट नंबर 11 से। ये टॉपिक भी आपका इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर शॉर्ट नोट से पूछा जा सकता है, लॉन्ग भी पूछा जा सकता है और इन दोनों के बीच में डिफरेंस भी आ सकता है पेपर में, ठीक है, तो इसको अच्छे से जरूर प्रिपेयर कर लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा इनको टर्म्स, इनको टर्म्स आपका पूछा गया है यूनिट नंबर 2 से। अब इनको टर्म्स मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, ठीक है, तो उसका जो लिंक है वीडियो का मैं आपको आई बटन में ऊपर शेयर कर दूंगी। इनको टर्म्स जरूर से पढ़ के जाइए क्योंकि थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड होते हैं और अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो आप एग्जामिनेशन में इसके रिगार्डिंग खुद से कुछ भी नहीं लिख पाएंगे, ठीक है। तो वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। बाकी पीडीएफ्स मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि Telegram पर अवेलेबल है, आप फाइल सेक्शन में जाके सारी पीडीएफ्स को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बिल ऑफ एंट्री, तो ये आपका पूछा गया है यूनिट नंबर 3 से, ठीक है। नेक्स्ट है सिंप्लीफाइड एक्सपोर्ट डॉक्यूमेंट्स, ये भी आपका क्वेश्चन यूनिट नंबर 3 से पूछा गया है। नेक्स्ट है ईसीजी फाइनेंशियल गारंटी, ये यूनिट 9 से है और इम्पोर्टेंट है, ठीक है। यहाँ से लॉन्ग भी आ सकता है क्वेश्चन, शॉर्ट में भी आ सकता है और कमेंट ऑन द फॉलोइंग जैसे स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन है वो भी यहाँ से पूछे जा सकते हैं। तो आप इसको अच्छे तरीके से प्रिपेयर करिएगा लॉन्ग के पर्सपेक्टिव से, ताकि शॉर्ट में आए या कमेंट सेक्शन में आए या comments in the following statement में आए तो आप इजीली लिख सकें, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा वैल्यू एडेड नेटवर्क सर्विस, ये पूछा गया है यूनिट नंबर 4 से, ये भी काफी बार रिपीट हुआ है आपका। नेक्स्ट है हमारा एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल, ये पूछा गया है यूनिट नंबर 15 से। और नेक्स्ट है और लास्ट है इसमें revocable and irrevocable letter of credit, ये यूनिट 6 से पूछा गया है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ने से पहले यहाँ पर आप लोगों को बता देती हूँ कि किन किन टॉपिक्स को मैंने यहाँ पर डिस्कस किया हुआ है, क्योंकि सारी यूनिट्स कवर करना अभी पॉसिबल नहीं हो पाया है। तो जो जो टॉपिक्स मैंने डिस्कस किए हैं वो भी अपने में काफी इंपॉर्टेंट और एग्जामिनेशन में वहां से क्वेश्चंस आते ही आते हैं। तो जितनी भी वीडियोस मैंने ibo 04 की प्रोवाइड करी हैं सारी देख के चाहिए, क्योंकि एग्जाम में गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि क्वेश्चंस आपको मिलेंगे ही मिलेंगे उसमें से, ठीक है। तो मैं बता देती हूँ कौन कौन सी यूनिट्स हैं आपकी। सबसे पहले है आपकी यूनिट नंबर 1, ये डिस्कस करी हुई है, डेट is आपका एक्सपोर्ट इंपोर्ट ट्रेड, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी यूनिट नंबर 2, that is आपका एक्सपोर्ट सेल कॉन्ट्रैक्ट। नेक्स्ट है हमारी unit number 3, that is export import documents. ये जो यूनिट है ना, यहाँ से आपको 20 मार्क्स का क्वेश्चन फॉर श्योर आएगा ही आएगा, और हो सकता है 10 मार्क्स में भी पूछ लिया जाए, वो एग्जामिनर पे डिपेंड करता है, हो सकता है डिफरेंस भी आ जाए, बट यूनिट 3 से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यूनिट नंबर 5, that is आपका processing of an export order. ये जो एक्सपोर्ट ऑर्डर वाला आपका टॉपिक है ना, ये इंपॉर्टेंट है और इसको आपको एक सीरियल ऑर्डर में ही याद रखना है, है ना, क्योंकि ये क्या है, एक प्रोसीजर है। प्रोसीजर कैसे चलता है, एक प्रॉपर ऑर्डर, एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ही चलता है, ठीक है। तो इसको जरूर से पढ़ लीजिएगा, इस पे वीडियो ऑलरेडी मैंने प्रोवाइड की हुई है। यूनिट 4 मैंने डिस्कस नहीं करी थी क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा ईजी है, आप लोग खुद से भी इसको कवर कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यूनिट है हमारी unit number 6, that is terms of payment. यहाँ से भी आपको क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो इतनी यूनिट्स यहाँ पे प्रोवाइड किए हैं, इनको अच्छे से गो थ्रू कर लीजिए। आप एग्जाम में देखेंगे कि 40 टू 50 मार्क्स के क्वेश्चंस यहाँ से होंगे ही होंगे, ठीक है। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। नेक्स्ट डिस्कस कर लेते हैं डिफरेंसेस। अब ये डिफरेंसेस हो सकता है आपसे अलग से पूछ ले या फिर आपसे लॉन्ग क्वेश्चन के बीच में पूछ ले, वो एग्जामिनर पर डिपेंड करता है, बट डिफरेंसेस जरूर प्रिपेयर करके जाइएगा, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में आपको एक प्रॉपर फॉर्मेट में डिफरेंस लिखना होता है। जिन भी स्टूडेंट्स को नहीं पता है मैं उनको ये बता दूं कि अगर आप पैराग्राफ में डिफरेंस लिखेंगे तो देखिए वो उतना अच्छा इम्पैक्ट नहीं डालता, क्योंकि एग्जामिनर पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो आपके एक एक वर्ड को पढ़े। भले आपने बहुत अच्छा लिखा हो पैराग्राफ में, बट ध्यान किस पे जाएगा जब आप उसको एक प्रॉपर फॉर्मेट में लिखेंगे। और प्रॉपर फॉर्मेट क्या होता है हमारा, जैसे हम डिफरेंसेस बनाते हैं, ठीक है। और अगर बहुत अच्छा लिखना चाहते हैं तो आप इस तरीके से बना के यहाँ पे लिख सकते हैं बेसिस ऑफ कंपैरिजन, ठीक है, और यहाँ पर जो आप डिफरेंस लिख रहे हैं, ठीक। मैं हमेशा इसी चीज को प्रायोरिटी दूंगी कि आप इसी फॉर्मेट में लिखिए। अगर बेसिस ऑफ कंपैरिजन नहीं मिल रहा है तो डायरेक्टली इस तरीके से फॉर्मेट बनाए करिए, बट पैराग्राफ में अवॉइड करिए। अगर एकदम भी नहीं आ रहा है, कुछ नहीं समझ में आ रहा है, तब लिखिए, बट अगर आता है तो उसको पैराग्राफ में लिखने की कोशिश बिल्कुल भी मत करिएगा, ठीक है। सबसे पहला डिफरेंस है हमारा open cover and open policy के बीच में, ये आपका पूछा गया यूनिट नंबर 12 से, ठीक है। नेक्स्ट है actual total loss and constructive total loss, ये भी यूनिट 12 से पूछा गया। यूनिट 12 आपकी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्वेश्चन यहाँ से आ जाता है एग्जाम में, ठीक। नेक्स्ट है हमारा मैरीटाइम एंड एक्सटर्नल पेरिल्स, तो ये भी आपका यूनिट नंबर 12 से ही है। नेक्स्ट है एफओबी एंड सीआईएफ कॉन्ट्रैक्ट के बीच में डिफरेंस, ये आपका यूनिट नंबर 2 से पूछा गया और ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया है कि एफओबी कॉन्ट्रैक्ट्स क्या होते हैं, सीआईएफ कॉन्ट्रैक्ट्स क्या होता है, दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है, तो वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा revocable and irrevocable letter of credit, ये पूछा गया यूनिट नंबर 6 से, ये भी मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया है और मैंने बताया है कि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा consular invoice and customs invoice, तो ये आपका पूछा गया है यूनिट नंबर 3 से। नेक्स्ट है duty against acceptance and duty against payment, ये भी आपका यूनिट 6 से है और काफी डिटेल में मैंने डिस्कस किया है कि ड्यूटी अगेंस्ट एक्सेप्टेंस क्या होता है, ड्यूटी अगेंस्ट पेमेंट क्या होता है, डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और आप इजीली एग्जाम में अपने वर्ड्स में लिख के आ भी पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा ECGC policies and guarantees, तो ये पूछा गया है यूनिट नंबर 9 से। नेक्स्ट है bill of lading and airway bill, ये पूछा गया है यूनिट नंबर 3 से। एंड लास्ट है shipping bill and bill of entry, ये भी यूनिट 3 से पूछा गया है, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स मैंने डिस्कस किए हैं, वीडियोस को देख लीजिएगा, आपको सारे के सारे यहाँ पर पीडीएफ्स भी मिल जाएंगे, सबके आंसर्स भी आपके पास होंगे, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ और यहाँ पर मैंने आपको इसका हिंदी में कंटेंट प्रोवाइड कर दिया। I hope अब हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स को थोड़ी दिक्कत मुझसे कम होगी। बाकी जो एक्चुअल कंटेंट है वो अभी नहीं प्रोवाइड कर पा रही हूँ, उसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी, बट इन क्वेश्चंस को आप रेफर कर लीजिए और इन क्वेश्चंस के थ्रू अगर आप preparation करके जाएंगे तो आपके भी अच्छे मार्क्स आएंगे, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, डिस्कस कर लेते हैं कमेंट ऑन द फॉलोइंग, जो मैंने आपको बताया था स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन। अब देखिए जो स्टेटमेंट क्वेश्चंस होते हैं ना, ये आपके बुक के ही कोई स्टेटमेंट होता है उसी को यहाँ पर दे दिया जाता है और आपको यहाँ पे बताना है कि जो स्टेटमेंट दिया गया है ये सही है या नहीं। अगर सही है तो आपको उसके लिए यहाँ पर आंसर देना है कि आप कैसे बता सकते हैं, एक्सप्लेन करना है। अगर नहीं तो आपको उस हिसाब से एक्सप्लेन यहाँ पर करना है, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा international trade is the engine of economic growth. अब देखिए कुछ क्वेश्चंस एग्जाम में ऐसे होते हैं जहां पर आप ये प्रिडिक्ट ही नहीं कर सकते कि ये कौन से यूनिट से पूछा गया। जैसे अगर आप पहला ही क्वेश्चन यहाँ पर देखें तो ये एक नॉर्मल स्टेटमेंट है, राइट, और आप यहाँ पे कह सकते हैं कि ये हो सकता है यूनिट 1 से ही पूछा गया, क्योंकि आपको यहाँ पर आंसर अपने आप से ही लिखना पड़ेगा कि इंटरनेशनल ट्रेड कैसे इकोनॉमिक ग्रोथ में हेल्प करता है, और मेरे ख्याल से आप ये चीज खुद भी लिख सकते हैं, ठीक है। और बात करूं अगर कि कितने पेज में लिखना होता है ऐसे क्वेश्चंस को, तो हार्डली One, one and half pages के अंदर आपको इसका आंसर कंप्लीट करना होता है। सो आई होप इतना आप खुद भी आराम से लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, export documents are indispensable in any export import transaction. तो ये आपका जो क्वेश्चन है वो यूनिट 3 से पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट है, all partners in a letter of documentary credit deals in documents only. तो ये क्वेश्चन आपका यूनिट नंबर 6 से पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट है, ECGC enhances the credit worthiness of export transaction and also of the exporter. तो ये पूछा गया है यूनिट नंबर 9 से। मैंने आपको बताया ही है कि यूनिट 9 इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपको शॉर्ट नोट्स में भी क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, डिफरेंसेस में भी आ सकता है, लॉन्ग में भी आ सकता है और स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन भी आ सकता है, ठीक है। और ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट एग्जाम में 2 से 3 बार रिपीट हुआ ही हुआ है, ठीक है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर आपको ऐसे क्वेश्चन प्रोवाइड कर दूँ ताकि आप उनसे फेमिलियर रहें और एग्जाम में आपको ये ना लगे कि ये क्या पूछ लिया, ठीक है। नेक्स्ट है, the cardinal principle about insurance claim is that the insured has to fulfil clearly defined responsibility. तो ये क्वेश्चन पूछा गया है आपका यूनिट नंबर 12 से, ठीक है। यूनिट नंबर 12 दैट इज आपकी कार्गो इंश्योरेंस। मैंने बताया है कि ये यूनिट भी आपकी क्या है, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस काफी आते हैं। नेक्स्ट है हमारा, The Central Excise Act 1944 and the Central Excise Rules 2000 incorporate a variety of schemes designed with a single purpose that excisable goods to be exported should not be burdened with excise duties. तो ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है यूनिट नंबर 17 से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, special economic zones have played an important role in promoting exports. तो ये पूछा है यूनिट नंबर 15 से, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, और यहाँ पर मैंने आपको इसका हिंदी में कंटेंट प्रोवाइड कर दिया है, एक बार आप इसको अपने एंड से देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Exim bank does not compete with commercial bank but supplement the service provided by them to the exporters. अब ये भी क्वेश्चन ऐसा है जहाँ पे हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि एग्जैक्टली कौन सी यूनिट से पूछा गया है, ठीक है। तो आपको एग्जिम बैंक के बारे में पता होना चाहिए, उसके रोल्स के बारे में पता होना चाहिए, क्या करता है एग्जिम बैंक, किस तरीके से कमर्शियल बैंक्स को हेल्प करता है, ना कि वो कम्पीट करता है उनके साथ, ये सब आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, trade policy is an instrument of economic policy which aims to promote economic growth with stability in the country. तो ये पूछा गया है आपका यूनिट नंबर 1 से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, exports though profitable is a highly risky and complex business. अब ये भी जो आपका स्टेटमेंट है ऐसा है जो आपको पर्टिकुलर यूनिट में ऐसे नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसका आंसर भी आपको खुद से लिखना होगा एंड आई होप ये आप इजिली लिख सकते हैं, क्योंकि आपको ही पता है कि अगर कोई भी बिजनेस, कोई भी आपका ऑर्गेनाइजेशन अगर अपनी कंट्री के अंदर ही ट्रेड कर रहा है तो उसको रिस्क कम होता है, है ना, क्योंकि हम अपनी पॉलिसीज, अपने रूल्स एंड रेगुलेशन सबके बारे में जानते हैं।
बट वहीं अगर हम बात करें कि जब हम दूसरी कंट्रीज के साथ यहाँ पर ट्रेड करना स्टार्ट कर देते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना स्टार्ट करते हैं, तो वो प्रॉफिटेबल तो होता है, बट कहीं ना कहीं रिस्क भी ज्यादा इन्वॉल्व होता है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर इसको खुद से ही लिखना पड़ेगा। ठीक, नेक्स्ट है litigation is a preferable method of settlement of international trade disputes. तो ये आपका जो क्वेश्चन है ये आपका पूछा गया है यूनिट नंबर 2 से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ISO 9000 quality system are significant in exports. तो ये पूछा है यूनिट नंबर 11 से और ये क्वेश्चन भी एग्जाम में रिपीट हुआ है, तो इसको जरूर से पढ़ लीजिएगा कि आईएसओ 9000 है क्या, किस चीज के बारे में ये बोलता है, क्योंकि आपको जब तक इसके बारे में नहीं पता होगा आप एग्जाम में लिख नहीं पाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट है EDI system can shorten the lead time between receipt and execution of export order. तो ये पूछा गया है यूनिट नंबर 4 से। और ईडीआई का एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा ही मिलेगा, चाहे वो शॉर्ट नोट्स में आए, चाहे वो कमेंट में आए और चाहे वो आपके लॉन्ग में आए। ठीक है, तो इसको लॉन्ग के लिए ही प्रिपेयर कर लीजिएगा, बाकी सबके लिए अपने आप वो प्रिपेयर हो जाएगा। ठीक है, और लास्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें export promotion capital goods help exporters in reducing manufacturing cost of export goods. तो ये पूछा गया है यूनिट नंबर 1 से। ठीक है, अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ और यहाँ पर भी मैंने आपको इसका हिंदी में कंटेंट प्रोवाइड कर दिया है। ठीक है, अब लास्ट सेट ऑफ क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं जो कि आपके हैं लॉन्ग क्वेश्चंस। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा letter of credit reconciles the conflicting interest of buyers and sellers in an export contract. Explain the mechanism and different kinds of letter of credit with example. बहुत ही इंपॉर्टेंट और क्वेश्चन ये आता ही आता है एग्जाम में। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया है आपका यूनिट नंबर 6 से और मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि यूनिट 6 मैंने डिस्कस करी है डिटेल में। लेटर ऑफ क्रेडिट अच्छे से पढ़िएगा, डिफरेंट काइंड्स पढ़ लीजिएगा कि लेटर ऑफ क्रेडिट कितने प्रकार के होते हैं, क्या क्या होते हैं, सब कुछ अच्छे से पढ़ के जाइएगा यूनिट 6 का, क्योंकि आती ही आती है यूनिट 6। ठीक, मैंने ऑलरेडी आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया है, जितनी भी यूनिट्स कवर करी है मैंने, 4 से 5 यूनिट्स जितनी भी, उनको पढ़ के जाइएगा, फॉर श्योर क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे उसमें से। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा why are several documents needed while executing an export order? Explain and also state the significance of main commercial documents. तो ये पूछा गया है यूनिट नंबर 3 से। और जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं ना, सारे पढ़ के जाइएगा, क्योंकि इंडिविजुअली कोई एक डॉक्यूमेंट आपसे शॉर्ट नोट्स में पूछ सकता है। ठीक है, और मैंने काफी डिटेल में हमारे कमर्शियल डॉक्यूमेंट्स को डिस्कस किया है प्रॉपर फॉर्मेट के साथ, ताकि आपको ये पता चल जाए कि जो डॉक्यूमेंट के बारे में बात कर रहे हैं उसमें क्या-क्या इंक्लूड होता है, क्या-क्या चीजें होती हैं। ठीक है, तो उनको जरूर देख लीजिएगा, आपको कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा और आपके माइंड में चीजें रिटेन भी रहेंगी। ठीक, नेक्स्ट है हमारा describe the steps involved in the receipt, examination, confirmation of an export order. तो ये पूछा गया है यूनिट नंबर फाइव से। ठीक है, मैंने आपको बताया कि यूनिट फाइव भी मैंने डिस्कस की हुई है। नेक्स्ट है What is documentary credit? Discuss the mechanism of realizing payment under the letter of credit arrangements along with the documentation procedure. तो ये आपका पूछा गया है यूनिट नंबर सिक्स से। ठीक है, नेक्स्ट है what is credit risk? Describe the basic principles of operation of ECGC. Explain the procedure for making a claim with ECGC along with the documentation formalities. तो ये आया है यूनिट नंबर नाइन से। ठीक है, तो मैंने आपको बताया है कि यूनिट नंबर नाइन भी आपकी इंपॉर्टेंट है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what are the different terms of payment used in export import trade? What would you consider safest from the view point of exporters? तो ये पूछा गया है यूनिट नंबर सिक्स से, और मैंने ये डिटेल में डिस्कस भी किया है कि एक्सपोर्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा सेफेस्ट है, और अगर यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि इंपोर्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा सेफेस्ट है, तो ये भी मैंने डिस्कस किया है। इसलिए मैं बार बार कह रही हूँ कि वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, आपको सारे आंसर्स वहीं पर मिल जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, discuss the recent trends in India's foreign trade stating its composition direction. Have any significant changes taken place during the last ten years? तो ये पूछा गया है आपका यूनिट नंबर वन से। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, और यहाँ पर मैंने आपको इसका हिंदी में कंटेंट प्रोवाइड कर दिया है, एक बार अपने एंड से जरूर देख लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, discuss the duties of an exporter under FOB and CIF contract. तो ये आपका पूछा गया है यूनिट नंबर टू से, और FOB and CIF contract के बीच में डिफरेंस भी आ सकता है, और इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है ड्यूटीज। ठीक है, और ये ड्यूटीज कई बार आपसे शॉर्ट नोट्स में पूछी जा सकती है, इंडिविजुअली एफओबी कॉन्ट्रैक्ट्स की या फिर सीआईएफ कॉन्ट्रैक्ट्स की। तो इस यूनिट को भी अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा क्योंकि क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट है हमारा, What is frustration of contracts? Describe the available methods of dispute settlement in export-import business along with their respective merits and demerits. Which one you consider most appropriate and why? तो ये भी आपका यूनिट टू से पूछा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, what are the different stages of clearance of import cargo? Discuss the procedure and documentation involved. तो ये आपका यूनिट नंबर फोर्टीन से पूछा गया है। ठीक है, यूनिट नंबर फोर्टीन that is आपकी custom clearance of import cargo से। नेक्स्ट है, discuss the procedure regarding custom clearance of export cargo with related documents. तो ये आपका यूनिट नंबर थर्टीन से पूछा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, why has the electronic data interchange become necessary for international business? What strategic advantages an exporting unit may get through EDI? Discuss giving suitable illustration support of your answer. तो ये यूनिट फोर से पूछा गया। मैंने आपको बताया है कि ईडीआई से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, चाहे लॉन्ग में आए चाहे आपके शॉर्ट में पूछ ले, बट आएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, discuss the relevant provisions of Foreign Exchange Management Act that is FEMA regarding realization of export proceeds and other matters relating to foreign trade. तो ये क्वेश्चन पूछा गया है आपका यूनिट नंबर सेवन से, ठीक है। Unit number seven that is आपकी exchange control regulation and facilities concerning export से, ठीक। चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ और यहाँ पर भी मैंने आपको इसका हिंदी में कंटेंट प्रोवाइड कर दिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what are the objectives of custom control? Discuss the procedure of custom clearance of export cargo by sea along with the documentation formalities. तो ये यूनिट नंबर थर्टीन से पूछा गया है। और custom clearance of export cargo की बात करें तो बाय सी ज्यादा पूछा गया है पेपर में, तो इस पे थोड़ा ज्यादा फोकस करिएगा, लेकिन बाकी जो आपके हैं उनको स्किप मत करिएगा, बट सी वाला ज्यादा पूछा गया है इसलिए मैंने यहाँ पर इसका क्वेश्चन इंक्लूड कर दिया है, ठीक है। नेक्स्ट है, discuss different aspects of making, labelling and packing of goods for export. Also discuss the concept and advantages of containerization of consignment. ये पूछा है यूनिट नंबर इलेवन से। और ये जो वर्ड है ना कंटेनराइजेशन ऑफ कंसाइनमेंट, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस वर्ड पे थोड़ा ज्यादा ध्यान दीजिएगा, इसके क्या एडवांटेजेस हैं, क्या कॉन्सेप्ट है, कंटेनराइजेशन का मतलब क्या है, ये जरूर याद रखिए, क्योंकि हो सकता है शॉर्ट नोट्स में भी ये पूछ लिया जाए आपसे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is involved in financing imports? Discuss the various methods of financing available to the importers. Are there any RBI regulations on this subject? तो ये पूछा गया है यूनिट नंबर टेन से आपका, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, describe the regulatory framework of export import business, describing the respective roles of various legislation and institution. Also discuss the main provisions related to imports and export under foreign trade policy of India. तो ये यूनिट नंबर वन से पूछा गया है, ठीक है। सो आई होप जितने भी क्वेश्चंस हमने यहाँ पर डिस्कस करिए आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे और आपको ये समझ भी आ गया होगा कि किन किन यूनिट्स पे आपको मेजर फोकस करने की जरूरत है, किन यूनिट्स को आप स्किप नहीं कर सकते और किस टाइप के क्वेश्चंस आपसे एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो thank you so much for watching. Please video को like जरूर कर दीजिएगा और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियोस को अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास जरूर जाए। अपने फीडबैक देना मत भूलिएगा और वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा share करिएगा। मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेट ऑफ क्वेश्चन के साथ। Till then stay safe, stay healthy, bye bye, take care.